क्लोक वर्क की, ब्रास हेवन शहर हर सुभा अपनी विशाल यांतरिक धड़कन के साथ जागता था, गियर घूमते, भाप निकलती और पिस्टन पत्थरों के नीचे छिपे केंद्रिय इंजन की लए में चलते, आसमान हमेशा तामबे और धुएं के रंग का रहता, गैस लैं जन था, मिरा गियर लॉक इसी महान मशीन की चाया में बड़ी हुई थी, हालां कि उसने इसे कभी नहीं देखा, वह शहर के निचले इलाके में अपनी छोटी सी मैकेनिक की दुकान चलाती थी, जहां वह ऑटोमेटन, जेब घडियां और अजीबो गरीब गैजेट्स की मरम करती थी, उसका एक मात्र साथी था स्प्रॉकेट, एक छोटा सा रोबोट जिसे उसने कभाड के पुर्जों से बनाया था, शहर अनन्त लगता था, एक भूल-भुलिया जोगियर, भाप और संकरी गलियों से बनी थी, लेकिन मिरा की दुनिया छोटी थी, उसे अपने बच अंधली छवी के एक प्रतीक जो एक कोग और एक ज्वाला को जोडता था, एक बारिश भरी दोपहर मिरा को एक पुरानी कार्यशाला मिलती है, जो एक धहते हुए गोदाम के पीछे छिपी थी, अंदर उसे एक अजीब पीतल की चाबी मिलती है, जिस पर जटिल पैटर्न उकेरे हुए होते हैं, और वह हलकी सी चमकती है, जैसे ही मिरा उचसुकता से चाबी घुमाती है, एक प्राचीन मशीन सक्रिय हो जाती है, और शहर का एक होलोग्राफिक नक्षा प्रोजेक्ट करती है, यह केवल कोई साधारन नक्षा नहीं था, यह भूमिगत सुरंगों क जाल दिखाता है, जिसका केंद्र चमकता हुआ दिखाई देता है, अचानक यांत्रिक शिकारी कुत्ते उसके पीछे पढ़ जाते हैं, लाल आखों वाले ये कुत्ते उसे मारने पर उतारू होते हैं, वह चाबी पकड़ कर भागती है, और बाहर निकलते ही एक अजीब व् की मदद करता है, भागो बच्ची वह जोर से चिलाता है, मैं इन लोहे के कुत्तों को संभाल लूँगा, मिरा के रक्षक थे प्रोफेसर जेंडर विजबैंड एक सन की आविशकारत, उनकी जंगली, घुंगराली बाल और अजीबो गरीब उपकरनों से भरी हुई जैकेट ने उन्हें किसी वैज्ञानिक से अधिक पागल व्यक्ति जैसा दिखाया, अहां, यह चाबी लड़की, क्या तुम जानती हो कि तुमने क्या पाया है, प्रोफेसर ने बताया कि यह चाबी साधारन नहीं थी, यह एक क्लॉक वर्प की थी, ब्रास हेवन के निर्मान के समय क कि एक रहस्यमय चीज जो शहर के दिल तक पहुचने का मार्क खोल सकती थी, मिरा को उस पर संदे हुआ, लेकिन प्रोफेसर का उत्साह उसे प्रभावित कर गया, उन्होंने मिलकर यह तै कि नक्षे का अनुसर्ण करते हुए कोर के रहस्य को उजागर करेंगे, जैसे ही मिर और विजबैन अपनी यात्रा शुरू करते हैं, उन्हें पता चलता है कि फॉगबॉर्न कलेक्टिव एक रहस्यमय गुट उनके पीछे हैं। उनका सामना करते हैं, एक विद्युक छडी, धुआ छोडने वाली छत्री और यहां तक की एक पोर्टेबल फ्लेमत्रोय। मिरा अपनी बुद्धिमानी से घडी की एक तंत्रिका का उप्योग करती है और एक जाल बिछा कर उन्हें फंसाती है। दोनों किसी तरह बच निकलते हैं। नक्षा उन्हें एक प्राचीन लिफ्ट तक ले जाता है। यह उन्हें भूमिगत भूल भूलेया तक पहुचाती है। गियर और भाब के बीच यह जगह भयानक और जटिल थी। वहां उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। यांत्रिक मकडिया, विशाल, खतरनाक मकडिया जो तेज धार वाले पैरों से लैस थी। मिरा चाबी का उप्योग करते हुए उनके नियंत्रन तंत्र को ओवरलोड कर देती है। पहली दर्वाजे विश बैन पुराने कोड को डिकोड करके गुप्ट दर्वाजे खोलते हैं। गिर्ता हुआ पुल्क मिरा की तेजी और समझदारी उन्हें पिघले हुए धातु की नदी में गिरने से बचाती है। भूल-भुलिया में मिरा को अपने बचपन की यादे धीरे-धीरे वापस आने लगती हैं। वह याद करती है कि उसके माता-पिता ने उसे एक पेंडेंट दिया था, जो फॉग-बॉर्ण के प्रतीक जैसा दिखता था। भूल-भुलिया के केंद्र में वे कोर कक्ष तक पहुँचते हैं। यह एक विशाल-गियर और उर्जा से भरा हुआ कमरा था। मिरा चाबी को केंद्रिय स्लोट में डालती है। द्रेगन और फॉग-बॉर्ण भी वहां पहुँच जाते हैं। द्रेगन बताता है कि मिरा के माता-पिता कोर के निर्माता थे, लेकिन उन्होंने चाबी छिपा दी क्योंकि वे कोर की शक्ती को खतरनाक मानते थे। कोर खराब हो जाता है और पूरा शहर खत्रे में पढ़ जाता है। द्रेगन मिरा पर दबाव डालता है कि वह कोर को फिर से प्रोग्राम करे, लेकिन मिरा मना कर देती है। मिरा को एसास होता है कि कोर को स्थिर करने का एक मात्र तरीका चाबी को नश्ट करना है। यह शहर को बचा लेगा, लेकिन उसकी पुरानी यादों को हमेशा के लिए मिटा देगा। वह चाबी को सक्रिय करती है, जिससे एक नियंत्रित विस्फोट होता है। कोर स्थिर हो जाता है, लेकिन चाबी हमेशा के लिए खो जाती है। विज बैंग मिरा को बचा कर उपर ले जाते हैं। शहर अब सुरक्षित है। मिरा अपने कार्यशाला में वापस आती है, और अपने माता-पिता की याद में पेंडेंट लटकाती है। क्लॉक वर्क की। ब्रास हेवन शहर हर सुभा अपनी विशाल यांतरिक धड़कन के साथ जागता था। गियर घूमते, भाप निकलती और पिस्टन पत्थरों के नीचे छिपे केंद्रिय इंजन की लए में चलते। आसमान हमेशा तामबे और धुएं के रंग का रहता, गैस लैंप और टिम्टिमाती बिजली की रोशनी से चमकता हुआ। इस शहर का हर पहलू कोर पर निर्भर था, जो गहराई में छिपा हुआ एक रहस्यमई इंजन था। मिरा गियर लॉक इसी महान मशीन की चाया में बड़ी हुई थी, हाला कि उसने इसे कभी नहीं देखा। वह शहर के निचले इलाके में अपनी छोटी सी मैकेनिक की दुकान चलाती थी, जहां वह ऑटोमेटन, जेब घडियां और अजीबो गरीब गैजेट्स की मरम्मत करती थी। उसका एक मात्र साथी था स्प्रोकेट, एक छोटा सा रोबोट जिसे उसने कबाड के पुर्जों से बनाया था। शहर अनन्त लगता था, एक भूल-भुलिया जोगियर, भाप और संकरी गलियों से बनी थी। लेकिन मिरा की दुनिया छोटी थी। उसे अपने बचपन की कोई याद नहीं थी, सिवाए एक धुन्धली छवी के एक प्रतीक जो एक कोग और एक ज्वाला को जोडता था। एक बारिश भरी दोपहर, मिरा को एक पुरानी कार्यशाला मिलती है, जो एक धहते हुए गोदाम के पीछे छिपी थी। अंदर उसे एक अजीब पीतल की चाबी मिलती है, जिस पर जटिल पैटर्न उकेरे हुए होते हैं, और वह हलकी सी चमकती है। जैसे ही मिरा उचसुकता से चाबी घुमाती है, एक प्राचीन मशीन सक्रिय हो जाती है, और शहर का एक होलोग्राफिक नक्षा प्रोजेक्ट करती है। यह केवल कोई साधारन नक्षा नहीं था, यह भूमिगत सुरंगो का जाल दिखाता है, जिसका केंद्र चमकता हुआ दिखाई देता है। अचानक यांत्रिक शिकारी कुत्ते उसके पीछे पड़ जाते हैं। लाल आखों वाले ये कुत्ते उसे मारने पर उतारू होते हैं। वह चावी पकड़ कर भागती है और बाहर निकलते ही एक अजीब व्यक्ती उसकी मदद करता है। भागो, बच्ची वह जोर से चिलाता है। मैं इन लोहे के कुत्तों को संभाल लूँगा। मिरा के रक्षक थे प्रोफेसर जेंडर विजबैंड एक सन की आविशकारत। उनकी जंगली, घुंगराली बाल और अजीबो ग्रीब उपकरनों से भरी हुई जैकेट ने उन्हें किसी वैज्यानिक से अधिक पागल व्यक्ती जैसा दिखाया। अहा, यह चाबी लड़की, क्या तुम जानती हो कि तुमने क्या पाया है। प्रोफेसर ने बताया कि यह चाबी साधारन नहीं थी। यह एक क्लॉक वर्क की थी, ब्रास हेवन के निर्माण के समय की एक रहस्यमेई चीज, जो शहर के दिल तक पहुँचने का मार्क खोल सकती थी। मिरा को उस पर संदे हुआ, लेकिन प्रोफेसर का उत्साह उसे प्रभावित कर गया। उन्होंने मिलकर यह तै किया कि नक्षे का अनुसर्ण करते हुए कोर के रहस्य को उजागर करेंगे। जैसे ही मिरा और विजबैन अपनी यात्रा शुरू करते हैं, उन्हें पता चलता है कि फॉकबॉर्न कलेक्टिव एक रहस्यमय गुट उनके पीछे हैं। फॉकबॉर्न ऐसे इंजिनियर थे जो शहर को अपने कबजे में लेना चाहते थे। एक घड़ी घर में फॉकबॉर्न का नेता कैप्टन ड्रेगन अपने सैनिकों के साथ हमला करता है। वह मिरा से चाबी मांगता है। विजबैंग अपने गैजेट्स का इस्तिमाल करते हुए उनका सामना करते हैं एक विद्युक छड़ी, धुआ छोड़ने वाली छत्री और यहां तक की एक पोर्टेबल फ्ले मत्रोय। मिरा अपनी बुद्धिमानी से घड़ी की एक तंत्रिका का उप्योग करती है और एक जाल बिछा कर उन्हें फंसाती है। दोनों किसी तरह बच निकलते हैं। नक्षा उन्हें एक प्राचीन लिफ्ट तक ले जाता है। यह उन्हें भूमिगत भूल भूलेया तक पहुचाती है। गियर और भाब के बीच यह जगह भयानक और जटिल थी। वहां उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। यांत्रिक मकडिया, विशाल, खतरनाक मकडिया जो तेज धार वाले पैरों से लैस थी। मिरा चाबी का उप्योग करते हुए उनके नियंत्रन तंत्र को ओवरलोड कर देती है। पहली दर्वाजे विश बैन पुराने कोड को डिकोड करके गुप्ट दर्वाजे खोलते हैं। गिरता हुआ पुल्क मिरा की तेजी और समझदारी उन्हें पिघले हुए धातु की नदी में गिरने से बचाती है। भूल भूलिया में मिरा को अपने बचपन की यादे धीरे-धीरे वापस आने लगती है। वह याद करती है कि उसके माता पिता ने उसे एक पेंडेंट दिया था, जो फॉकबॉर्न के प्रतीक जैसा दिखता था। भूल भूलिया के केंडर में वे कोर कक्ष तक पहुँचते हैं। यह एक विशाल गियर और उर्जा से भरा हुआ कमरा था। मिरा चाबी को केंडरिय स्लोट में डालती है। द्रेगन और फॉकबॉर्न भी वहाँ पहुँच जाते हैं। द्रेगन बताता है कि मिरा के माता पिता कोर के निर्माता थे। लेकिन उन्होंने चाबी छिपा दी क्योंकि वे कोर की शक्ती को खतरनाक मानते थे। कोर खराब हो जाता है और पूरा शहर खत्रे में पढ़ जाता है। ड्रेगन मिरा पर दबाव डालता है कि वह कोर को फिर से प्रोग्राम करे लेकिन मिरा मना कर देती है मिरा को एसास होता है कि कोर को स्थिर करने का एक मात्र तरीका चाबी को नश्ट करना है यह शहर को बचा लेगा, लेकिन उसकी पुरानी यादों को हमेशा के लिए मिटा देगा वह चाबी को सक्रिय करती है, जिससे एक नियंतृत विस्फोट होता है कोर स्थिर हो जाता है, लेकिन चाबी हमेशा के लिए खो जाती है विजबैंग मिरा को बचाकर उपर ले जाते हैं शहर अब सुरक्षित है मिरा अपने कार्यशाला में वापस आती है और अपने माता-पिता की याद में पेंडेंट लटकाती है विजबैंग मजाक में कहते हैं चलो एक नई चाबी बनाते हैं शायद इस बार कम धमाकेदार क्लॉक वर्क की ब्रास हेवन शहर हर सुबह अपनी विशाल यांतरिक धड़कन के साथ जागता था गियर घूमते, भाप निकलती और पिस्टन पत्थरों के नीचे छिपे केंद्रिय इंजन की लए में चलते आस्मान हमेशा तामबे और धुएं के रंग का रहता गैस लैंप और टिम्टिमाती बिजली की रोशनी से चमकता हुआ इस शहर का हर पहलू कोर पर निर्भर था जो गहराई में छिपा हुआ एक रहस्यमई इंजन था मिरा गियर लॉक इसी महान मशीन की चाया में बड़ी हुई थी हाला कि उसने इसे कभी नहीं देखा वह शहर के निचले इलाके में अपनी छोटी सी मैकेनिक की दुकान चलाती थी जहां वह ऑटोमेटन, जेब घडिया और अजीबो गरीब गैजेट्स की मरम्मत करती थी उसका एक मात्र साथी था स्प्रॉकेट, एक छोटा सा रोबोट जिसे उसने कबाड के पुर्जों से बनाया था शहर अनन्त लगता था, एक भूल-भूलिया जोगियर, भाप और संकरी गलियों से बनी थी लेकिन मिरा की दुनिया छोटी थी उसे अपने बचपन की कोई याद नहीं थी, सिवाए एक धुन्धली छवी के एक प्रतीक जो एक कोग और एक ज्वाला को जोडता था एक बारिश भरी दोपहर, मिरा को एक पुरानी कार्यशाला मिलती है, जो एक धहते हुए गोदाम के पीछे छिपी थी अंदर उसे एक अजीब पीतल की चाबी मिलती है, जिस पर जटिल पैटर्न उकेरे हुए होते हैं, और वह हलकी सी चमकती है जैसे ही मिरा उचसुकता से चाबी घुमाती है, एक प्राचीन मशीन सक्रिय हो जाती है, और शहर का एक होलोग्राफिक नक्षा प्रोजेक्ट करती है यह केवल कोई साधारन नक्षा नहीं था, यह भूमिगत सुरंगो का जाल दिखाता है, जिसका केंद्र चमकता हुआ दिखाई देता है अचानक यांत्रिक शिकारी कुट्टे उसके पीछे पड़ जाते हैं लाल आखों वाले ये कुट्टे उसे मारने पर उतारू होते हैं वह चावी पकड़ कर भागती है और बाहर निकलते ही एक अजीब व्यक्ति उसकी मदद करता है भागो, बच्ची वह जोर से चिलाता है मैं इन लोहे के कुट्टों को संभाल लूँगा मिरा के रक्षक थे प्रोफेसर जेंडर विजबैंड एक सन की आविशकारक उनकी जंगली, घुंगराली बाल और अजीबो गरीब उपकरनों से भरी हुई जैकेट ने उन्हें किसी वैग्यानिक से अधिक पागल व्यक्ति जैसा दिखाया अहाँ, यह चावी लड़की, क्या तुम जानती हो कि तुमने क्या पाया है? प्रोफेसर ने बताया कि यह चावी साधारन नहीं थी यह एक क्लॉक वर्क की थी, ब्रास हेवन के निर्माण के समय की एक रहस्यमेई चीज, जो शहर के दिल तक पहुँचने का मार्क खोल सकती थी मिरा को उस पर संदे हुआ, लेकिन प्रोफेसर का उच्साह उसे प्रभावित कर गया उन्होंने मिलकर यह तै किया कि नक्षे का अनुसर्ण करते हुए कोर के रहस्य को उजागर करेंगे जैसे ही मिरा और विजबैन अपनी यात्रा शुरू करते हैं, उन्हें पता चलता है कि फॉकबॉर्न कलेक्टिव एक रहस्यमय गुट उनके पीछे है फॉकबॉर्न ऐसे इंजिनियर थे जो शहर को अपने कबजे में लेना चाहते थे एक घड़ी घर में फॉकबॉर्न का नेता, कैप्टन ड्रेगन अपने सैनिकों के साथ हमला करता है वह मिरा से चाबी मांगता है विजबैंग अपने गैजेट्स का इस्तिमाल करते हुए उनका सामना करते हैं एक विद्युक छड़ी, धुआ छोड़ने वाली छत्री और यहां तक की एक पोर्टेबल फ्ले मत्रोव मिरा अपनी बुद्धिमानी से घड़ी की एक तंत्रिका का उप्योग करती है और एक जाल बिचा कर उन्हें फंसाती है दोनों किसी तरह बच निकलते हैं नक्षा उन्हें एक प्राचीन लिफ्ट तक ले जाता है यह उन्हें भूमिगत भूल भूलेया तक पहुचाती है गियर और भाब के बीच यह जगह भयानक और जटिल थी वहां उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है यांत्रिक मकडिया, विशाल, खतरनाक मकडिया जो तेज धार वाले पैरों से लैस थी मिरा चाबी का उप्योग करते हुए उनके नियंत्रन तंत्र को ओवरलोड कर देती है पहली दर्वाजे विश बैन पुराने कोड को डिकोड करके गुप्ट दर्वाजे खोलते हैं गिरता हुआ पुल्क मिरा की तेजी और समझदारी उन्हें पिघले हुए धातु की नदी में गिरने से बचाती है भूल-भूलिया में मिरा को अपने बचपन की यादे धीरे-धीरे वापस आने लगती है वह याद करती है कि उसके माता पिता ने उसे एक पेंडेंट दिया था जो फॉकबॉर्न के प्रतीक जैसा दिखता था भूल-भूलिया के केंडर में वे कोर कक्ष तक पहुँचते हैं यह एक विशाल गियर और उर्जा से भरा हुआ कमरा था मिरा चाबी को केंडरिय स्लोट में डालती है द्रेगन और फॉकबॉर्न भी वहाँ पहुँच जाते हैं द्रेगन बताता है कि मिरा के माता-पिता कोर के निर्माता थे लेकिन उन्होंने चाबी छिपा दी क्योंकि वे कोर की शक्ती को खतरनाक मानते थे कोर खराब हो जाता है और पूरा शहर खत्रे में पढ़ जाता है Dragon मेरा पर दबाव डालता है कि वह Core को फिर से प्रोग्राम करे, लेकिन मेरा मना कर देती है मेरा को एसास होता है कि Core को स्थिर करने का एक मात्र तरीका चाबी को नश्ट करना है यह शहर को बचा लेगा, लेकिन उसकी पुरानी यादों को हमेशा के लिए मिटा देगा वह चाबी को सक्रिय करती है, जिससे एक नियंत्रित विस्फोट होता है कोर्स थिर हो जाता है, लेकिन चाबी हमेशा के लिए खो जाती है विज बैंग मिरा को बचा कर उपर ले जाते है शहर अब सुरक्षित है मिरा अपने कार्यशाला में वापस आती है और अपने माता-पिता की याद में पेंडेंट लटकाती है विज बैंग मजाक में कहते हैं चलो एक नई चाबी बनाते हैं, शायद इस बार कम धमाकेदा क्लॉक वर्क की ब्रासहेवन शहर हर सुभा अपनी विशाल यांतरिक धड़कन के साथ जागता था गियर घूमते, भाप निकलती और पिस्टन पत्थरों के नीचे छिपे केंद्रिय इंजन की लए में चलते आसमान हमेशा तामबे और धुएं के रंग का रहता गैस लैंप और टिम्टिमाती बिजली की रोशनी से चमकता हुआ इस शहर का हर पहलू कोर पर निर्भर था जो गहराई में छिपा हुआ एक रहस्यमई इंजन था मिरा गियर लॉक इसी महान मशीन की चाया में बड़ी हुई थी हाला कि उसने इसे कभी नहीं देखा वह शहर के निचले इलाके में अपनी छोटी सी मैकेनिक की दुकान चलाती थी जहां वह ऑटोमेटन, जेब घडिया और अजीबो गरीब गैजेट्स की मरम्मत करती थी उसका एक मात्र साथी था स्प्रॉकेट, एक छोटा सा रोबोट जिसे उसने कबाड के पुर्जों से बनाया था शहर अनन्त लगता था, एक भूल-भूलिया जोगियर, भाप और संकरी गलियों से बनी थी लेकिन मिरा की दुनिया छोटी थी उसे अपने बच्पन की कोई याद नहीं थी, सिवाए एक धुन्धली छवी के एक प्रतीक जो एक कोग और एक ज्वाला को जोडता था एक बारिश भरी दोपहर, मिरा को एक पुरानी कार्यशाला मिलती है, जो एक धहते हुए गोदाम के पीछे छिपी थी अंदर उसे एक अजीब पीतल की चाबी मिलती है, जिस पर जटिल पैटर्न उकेरे हुए होते हैं, और वह हलकी सी चमकती है जैसे ही मिरा उचसुकता से चाबी घुमाती है, एक प्राचीन मशीन सक्रिय हो जाती है, और शहर का एक होलोग्राफिक नक्षा प्रोजेक्ट करती है यह केवल कोई साधारन नक्षा नहीं था, यह भूमिगत सुरंगों का जाल दिखाता है, जिसका केंद्र चमकता हुआ दिखाई देता है अचानक यांत्रिक शिकारी कुत्ते उसके पीछे पड़ जाते हैं लाल आखों वाले ये कुत्ते उसे मारने पर उतारू होते हैं वह चावी पकड़ कर भागती है और बाहर निकलते ही एक अजीब व्यक्ति उसकी मदद करता है भागो, बच्ची वह जोर से चिलाता है मैं इन लोहे के कुत्तों को संभाल लूँगा मिरा के रक्षक थे प्रोफेसर जेंडर विजबैंड एक सन की आविशकारक उनकी जंगली, घुंगराली बाल और अजीबो ग्रीब उपकरनों से भरी हुई जैकेट ने उन्हें किसी वैज्यानिक से अधिक पागल व्यक्ति जैसा दिखाया अहाँ, यह चावी लड़की, क्या तुम जानती हो कि तुमने क्या पाया है? प्रोफेसर ने बताया कि यह चावी साधारन नहीं थी यह एक क्लॉक वर्क की थी, ब्रास हेवन के निर्माण के समय की एक रहस्यमेई चीज, जो शहर के दिल तक पहुँचने का मार्क खोल सकती थी मिरा को उस पर संदे हुआ, लेकिन प्रोफेसर का उच्साह उसे प्रभावित कर गया उन्होंने मिलकर यह तै किया कि नक्षे का अनुसर्ण करते हुए कोर के रहस्य को उजागर करेंगे जैसे ही मिरा और विजबैन अपनी यात्रा शुरू करते हैं, उन्हें पता चलता है कि फॉकबॉर्न कलेक्टिव एक रहस्यमय गुट उनके पीछे है फॉकबॉर्न ऐसे इंजिनियर थे जो शहर को अपने कबजे में लेना चाहते थे एक घड़ी घर में फॉकबॉर्न का नेता, कैप्टन ड्रेगन अपने सैनिकों के साथ हमला करता है वह मिरा से चाबी मांगता है विजबैंग अपने गैजेट्स का इस्तिमाल करते हुए उनका सामना करते हैं एक विद्युक छड़ी, धुआ छोड़ने वाली छत्री और यहां तक की एक पोर्टेबल फ्ले मत्रोव मिरा अपनी बुद्धिमानी से घड़ी की एक तंत्रिका का उप्योग करती है और एक जाल बिचा कर उन्हें फंसाती है दोनों किसी तरह बच निकलते हैं नक्षा उन्हें एक प्राचीन लिफ्ट तक ले जाता है यह उन्हें भूमिगत भूल भूलेया तक पहुचाती है गियर और भाब के बीच यह जगह भयानक और जटिल थी वहां उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है यांत्रिक मकडिया, विशाल, खतरनाक मकडिया जो तेज धार वाले पैरों से लैस थी मिरा चाबी का उप्योग करते हुए उनके नियंत्रन तंत्र को ओवरलोड कर देती है पहली दर्वाजे विश बैन पुराने कोड को डिकोड करके गुप्ट दर्वाजे खोलते हैं गिरता हुआ पुल्क मिरा की तेजी और समझदारी उन्हें पिघले हुए धातु की नदी में गिरने से बचाती है भूल-भूलिया में मिरा को अपने बचपन की यादे धीरे-धीरे वापस आने लगती है वह याद करती है कि उसके माता पिता ने उसे एक पेंडेंट दिया था जो फॉकबॉर्न के प्रतीक जैसा दिखता था भूल-भूलिया के केंडर में वे कोर कक्ष तक पहुँचते हैं यह एक विशाल गियर और उर्जा से भरा हुआ कमरा था मिरा चाबी को केंडरिय स्लोट में डालती है द्रेगन और फॉकबॉर्न भी वहाँ पहुँच जाते हैं द्रेगन बताता है कि मिरा के माता पिता कोर के निर्माता थे लेकिन उन्होंने चाबी छिपा दी क्योंकि वे कोर की शक्ती को खतरनाक मानते थे कोर खराब हो जाता है और पूरा शहर खत्रे में पढ़ जाता है ड्रेगन मिरा पर दबाव डालता है कि वह कोर को फिर से प्रोग्राम करे लेकिन मिरा मना कर देती है मिरा को एसास होता है कि कोर को स्थिर करने का एक मात्र तरीका चाबी को नश्ट करना है यह शहर को बचा लेगा, लेकिन उसकी पुरानी यादों को हमेशा के लिए मिटा देगा वह चाबी को सक्रिय करती है, जिससे एक नियंत्रित विस्फोट होता है कोर स्थिर हो जाता है, लेकिन चाबी हमेशा के लिए खो जाती है विज बैंग मिरा को बचाकर उपर ले जाते हैं शहर अब सुरक्षित है मिरा अपने कार्यशाला में वापस आती है और अपने माता पिता की याद में पेंडेंट लटकाती है विज बैंग मजाक में कहते हैं चलो एक नई चाबी बनाते हैं शायद इस बार कम धमाकेदार क्लॉक वर्क की ब्रास हेवन शहर हर सुभा अपनी विशाल यांतरिक धड़कन के साथ जागता था गियर घूमते, भाप निकलती और पिस्टन पत्थरों के नीचे छिपे केंद्रिय इंजन की लए में चलते आस्मान हमेशा तामबे और धुएं के रंग का रहता, गैस लैंप और टिम्टिमाती बिजली की रोशनी से चमकता हुआ इस शहर का हर पहलू कोर पर निर्भर था, जो गहराई में छिपा हुआ एक रहस्यमई इंजन था मिरा गियर लॉक इसी महान मशीन की चाया में बड़ी हुई थी, हालां कि उसने इसे कभी नहीं देखा वह शहर के निचले इलाके में अपनी छोटी सी मैकेनिक की दुकान चलाती थी, जहां वह ऑटोमेटन, जेब घडियां और अजीबो गरीब गैजेट्स की मरम्मत करती थी उसका एक मात्र साथी था स्प्रॉकेट, एक छोटा सा रोबोट जिसे उसने कबाड के पुर्जों से बनाया था शहर अनंत लगता था, एक भूल-भुलिया जोगियर, भाप और संकरी गलियों से बनी थी, लेकिन मिरा की दुनिया छोटी थी उसे अपने बच्पन की कोई याद नहीं थी, सिवाए एक धुन्धली छवी के एक प्रतीक जो एक कोग और एक ज्वाला को जोडता था एक बारिश भरी दोपहर, मिरा को एक पुरानी कार्यशाला मिलती है, जो एक धहते हुए गोदाम के पीछे छिपी थी अंदर उसे एक अजीब पीतल की चाबी मिलती है, जिस पर जटिल पैटर्न उकेरे हुए होते हैं, और वह हलकी सी चमकती है जैसे ही मिरा उचसुकता से चाबी घुमाती है, एक प्राचीन मशीन सक्रिय हो जाती है, और शहर का एक होलोग्राफिक नक्षा प्रोजेक्ट करती है यह केवल कोई साधारन नक्षा नहीं था, यह भूमिगत सुरंगों का जाल दिखाता है, जिसका केंद्र चमकता हुआ दिखाई देता है अचानक यांत्रिक शिकारी कुत्ते उसके पीछे पड़ जाते हैं लाल आखों वाले ये कुत्ते उसे मारने पर उतारू होते हैं वह चावी पकड़ कर भागती है और बाहर निकलते ही एक अजीब व्यक्ति उसकी मदद करता है भागो, बच्ची वह जोर से चिलाता है मैं इन लोहे के कुत्तों को संभाल लूँगा मिरा के रक्षक थे प्रोफेसर जेंडर विजबैंड एक सन की आविशकारत उनकी जंगली, घुंगराली बाल और अजीबो ग्रीब उपकरनों से भरी हुई जैकेट ने उन्हें किसी वैज्यानिक से अधिक पागल व्यक्ति जैसा दिखाया अहाँ, यह चावी लड़की, क्या तुम जानती हो कि तुमने क्या पाया है? प्रोफेसर ने बताया कि यह चावी साधारन नहीं थी यह एक क्लॉक वर्क की थी, ब्रास हेवन के निर्माण के समय की एक रहस्यमेई चीज, जो शहर के दिल तक पहुँचने का मार्क खोल सकती थी मिरा को उस पर संदे हुआ, लेकिन प्रोफेसर का उच्साह उसे प्रभावित कर गया उन्होंने मिलकर यह तै किया कि नक्षे का अनुसर्ण करते हुए कोर के रहस्य को उजागर करेंगे जैसे ही मिरा और विजबैन अपनी यात्रा शुरू करते हैं, उन्हें पता चलता है कि फॉकबॉर्न कलेक्टिव एक रहस्यमय गुट उनके पीछे है फॉकबॉर्न ऐसे इंजिनियर थे जो शहर को अपने कबजे में लेना चाहते थे एक घड़ी घर में फॉकबॉर्न का नेता, कैप्टन ड्रेगन अपने सैनिकों के साथ हमला करता है वह मिरा से चाबी मांगता है विजबैंग अपने गैजेट्स का इस्तिमाल करते हुए उनका सामना करते हैं एक विद्युक छड़ी, धुआ छोड़ने वाली छत्री और यहां तक की एक पोर्टेबल फ्ले मत्रोव मिरा अपनी बुद्धिमानी से घड़ी की एक तंत्रिका का उप्योग करती है और एक जाल बिचा कर उन्हें फंसाती है दोनों किसी तरह बच निकलते हैं नक्षा उन्हें एक प्राचीन लिफ्ट तक ले जाता है यह उन्हें भूमिगत भूल भूलेया तक पहुचाती है गियर और भाब के बीच यह जगह भयानक और जटिल थी वहां उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है यांत्रिक मकडिया, विशाल, खतरनाक मकडिया जो तेज धार वाले पैरों से लैस थी मिरा चाबी का उप्योग करते हुए उनके नियंत्रन तंत्र को ओवरलोड कर देती है पहली दर्वाजे विश बैन पुराने कोड को डिकोड करके गुप्ट दर्वाजे खोलते हैं गिरता हुआ पुल्क मिरा की तेजी और समझदारी उन्हें पिघले हुए धातु की नदी में गिरने से बचाती है भूल-भूलिया में मिरा को अपने बचपन की यादे धीरे-धीरे वापस आने लगती है वह याद करती है कि उसके माता पिता ने उसे एक पेंडेंट दिया था जो फॉकबॉर्न के प्रतीक जैसा दिखता था भूल-भूलिया के केंडर में वे कोर कक्ष तक पहुँचते हैं यह एक विशाल गियर और उर्जा से भरा हुआ कमरा था मिरा चाबी को केंडरिय स्लोट में डालती है द्रेगन और फॉकबॉर्न भी वहाँ पहुँच जाते हैं द्रेगन बताता है कि मिरा के माता-पिता कोर के निर्माता थे लेकिन उन्होंने चाबी छिपा दी क्योंकि वे कोर की शक्ती को खतरनाक मानते थे कोर खराब हो जाता है और पूरा शहर खत्रे में पढ़ जाता है ड्रेगन मिरा पर दबाव डालता है कि वह कोर को फिर से प्रोग्राम करे लेकिन मिरा मना कर देती है मिरा को एसास होता है कि कोर को स्थिर करने का एक मात्र तरीका चाबी को नश्ट करना है यह शहर को बचा लेगा, लेकिन उसकी पुरानी यादों को हमेशा के लिए मिटा देगा. वह चाबी को सक्रिय करती है, जिससे एक नियंतरित विस्पोट होता है. कोर स्थिर हो जाता है, लेकिन चाबी हमेशा के लिए खो जाती है. विज बैंग मिरा को बचाकर उपर ले जाते हैं शहर अब सुरक्षित है मिरा अपने कार्यशाला में वापस आती है और अपने मातापिता की याद में पेंडेंट लटकाती है विज बैंग मजाक में कहते हैं चलो एक नई चाबी बनाते हैं शायद इस बार कम धमाकेदार क्लॉक वर्क की ब्रास हेवन शहर हर सुभा अपनी विशाल यांतरिक धड़कन के साथ जागता था गियर घूमते, भाप निकलती और पिस्टन पत्थरों के नीचे छिपे केंद्रिय इंजन की लए में चलते आस्मान हमेशा तामबे और धुएं के रंग का रहता, गैस लैंप और टिम्टिमाती बिजली की रोशनी से चमकता हुआ इस शहर का हर पहलू कोर पर निर्भर था, जो गहराई में छिपा हुआ एक रहस्यमई इंजन था मिरा गियर लॉक इसी महान मशीन की चाया में बड़ी हुई थी, हाला कि उसने इसे कभी नहीं देखा वह शहर के निचले इलाके में अपनी छोटी सी मैकेनिक की दुकान चलाती थी, जहां वह ऑटोमेटन, जेब घडियां और अजीबो गरीब गैजेट्स की मरम्मत करती थी उसका एक मात्र साथी था स्प्रॉकेट, एक छोटा सा रोबोट जिसे उसने कबाड के पुर्जों से बनाया था शहर अनंत लगता था, एक भूल-भुलिया जोगियर, भाप और संकरी गलियों से बनी थी, लेकिन मिरा की दुनिया छोटी थी उसे अपने बच्पन की कोई याद नहीं थी, सिवाए एक धुन्धली छवी के एक प्रतीक जो एक कोग और एक ज्वाला को जोडता था एक बारिश भरी दोपहर, मिरा को एक पुरानी कार्यशाला मिलती है, जो एक धहते हुए गोदाम के पीछे छिपी थी अंदर उसे एक अजीब पीतल की चाबी मिलती है, जिस पर जटिल पैटर्न उकेरे हुए होते हैं, और वह हलकी सी चमकती है जैसे ही मिरा उचसुकता से चाबी घुमाती है, एक प्राचीन मशीन सक्रिय हो जाती है, और शहर का एक होलोग्राफिक नक्षा प्रोजेक्ट करती है यह केवल कोई साधारन नक्षा नहीं था, यह भूमिगत सुरंगों का जाल दिखाता है, जिसका केंद्र चमकता हुआ दिखाई देता है अचानक यांत्रिक शिकारी कुत्ते उसके पीछे पड़ जाते हैं लाल आखों वाले ये कुत्ते उसे मारने पर उतारू होते हैं वह चावी पकड़ कर भागती है और बाहर निकलते ही एक अजीब व्यक्ति उसकी मदद करता है भागो, बच्ची वह जोर से चिलाता है मैं इन लोहे के कुत्तों को संभाल लूँगा मिरा के रक्षक थे प्रोफेसर जेंडर विजबैंड एक सन की आविशकारक उनकी जंगली, घुंगराली बाल और अजीबो ग्रीब उपकरनों से भरी हुई जैकेट ने उन्हें किसी वैज्यानिक से अधिक पागल व्यक्ति जैसा दिखाया अहाँ, यह चावी लड़की, क्या तुम जानती हो कि तुमने क्या पाया है? प्रोफेसर ने बताया कि यह चावी साधारन नहीं थी यह एक क्लॉक वर्क की थी, ब्रास हेवन के निर्माण के समय की एक रहस्यमेई चीज, जो शहर के दिल तक पहुँचने का मार्क खोल सकती थी मिरा को उस पर संदे हुआ, लेकिन प्रोफेसर का उच्साह उसे प्रभावित कर गया उन्होंने मिलकर यह तै किया कि नक्षे का अनुसर्ण करते हुए कोर के रहस्य को उजागर करेंगे जैसे ही मिरा और विजबैन अपनी यात्रा शुरू करते हैं, उन्हें पता चलता है कि फॉकबॉर्न कलेक्टिव एक रहस्यमय गुट उनके पीछे है फॉकबॉर्न ऐसे इंजिनियर थे जो शहर को अपने कबजे में लेना चाहते थे एक घड़ी घर में फॉकबॉर्न का नेता, कैप्टन ड्रेगन अपने सैनिकों के साथ हमला करता है वह मिरा से चाबी मांगता है विजबैंग अपने गैजेट्स का इस्तिमाल करते हुए उनका सामना करते हैं एक विद्युक छड़ी, धुआ छोड़ने वाली छत्री और यहां तक की एक पोर्टेबल फ्ले मत्रोव मिरा अपनी बुद्धिमानी से घड़ी की एक तंत्रिका का उप्योग करती है और एक जाल बिचा कर उन्हें फंसाती है दोनों किसी तरह बच निकलते हैं नक्षा उन्हें एक प्राचीन लिफ्ट तक ले जाता है यह उन्हें भूमिगत भूल भूलेया तक पहुचाती है गियर और भाब के बीच यह जगह भयानक और जटिल थी वहां उन्हें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है यांत्रिक मकडिया, विशाल, खतरनाक मकडिया जो तेज धार वाले पैरों से लैस थी मिरा चाबी का उप्योग करते हुए उनके नियंत्रन तंत्र को ओवरलोड कर देती है पहली दर्वाजे विश बैन पुराने कोड को डिकोड करके गुप्ट दर्वाजे खोलते हैं गिरता हुआ पुल्क मिरा की तेजी और समझदारी उन्हें पिघले हुए धातु की नदी में गिरने से बचाती है भूल-भूलिया में मिरा को अपने बचपन की यादे धीरे-धीरे वापस आने लगती है वह याद करती है कि उसके माता पिता ने उसे एक पेंडेंट दिया था जो फॉकबॉर्न के प्रतीक जैसा दिखता था भूल-भूलिया के केंडर में वे कोर कक्ष तक पहुँचते हैं यह एक विशाल गियर और उर्जा से भरा हुआ कमरा था मिरा चाबी को केंडरिय स्लोट में डालती है द्रेगन और फॉकबॉर्न भी वहाँ पहुँच जाते हैं द्रेगन बताता है कि मिरा के माता-पिता कोर के निर्माता थे लेकिन उन्होंने चाबी छिपा दी क्योंकि वे कोर की शक्ती को खतरनाक मानते थे कोर खराब हो जाता है और पूरा शहर खत्रे में पढ़ जाता है Dragon मिरा पर दबाव डालता है कि वह कोर को फिर से प्रोग्राम करे, लेकिन मिरा मना कर देती है मिरा को एसास होता है कि कोर को स्थिर करने का एक मात्र तरीका चाबी को नश्ट करना है यह शेहर को बचा लेगा लेकिन उसकी पुरानी यादों को हमेशा के लिए मिटा देगा वह चाबी को सक्रिय करती है जिससे एक नियंतरित विस्थोट होता है कॉर स्थिर हो जाता है लेकिन चाबी हमेशा के लिए खो जाती है विज बैंग मिरा को बचा कर उपर ले जाते हैं शहर अब सुरक्षित है मिरा अपने कार्यशाला में वापस आती है और अपने माता पिता की याद में पेंडेंट लटकाती है विज बैंग मजाक में कहते हैं चलो एक नई चाबी बनाते हैं शायद इस बार कम धमाकेदार क्लॉक वर्क की ब्रास हेवन शहर हर सुबह अपनी विशाल यांतरिक धड़कन के साथ जागता था गेर घूमते, भाप निकलती और पिस्टन पत्थरों के नीचे छिपे केंद्रिय इंजन की लए में चलते आस्मान हमेशा तामबे और धुएं के रंग का रहता गैस लैंप और टिम्टिमाती बिजली की रोशनी से चमकता हुआ इस शहर का हर पहलू कोर पर निर्भर था जो गहराई में छिपा हुआ एक रहस्यमई इंजन था मिरा गियर लॉक इसी महान मशीन की चाया में बड़ी हुई थी हालां कि उसने इसे कभी नहीं देखा वह शहर के निचले इलाके में अपनी छोटी सी मैकेनिक की दुकान चलाती थी जहां वह ऑटोमेटन, जेब घडियां और अजीबो गरीब गैजेट्स की मरम्मत करती थी उसका एक मात्र साथी था स्प्रोकेट, एक छोटा सा रोबोट जिसे उसने कबाड के पुर्जों से बनाया था शहर अनन्त लगता था, एक भूल-भूलिया जोगियर, भाप और संकरी गलियों से बनी थी लेकिन मिरा की दुनिया छोटी थी उसे अपने बच्पन की कोई याद नहीं थी, सिवाए एक धुन्धली छवी के एक प्रतीक जो एक कोग और एक ज्वाला को जोडता था एक बारिश भरी दोपहर, मिरा को एक पुरानी कार्यशाला मिलती है, जो एक धहते हुए गोदाम के पीछे छिपी थी अंदर उसे एक अजीब पीतल की चाबी मिलती है, जिस पर जटिल पैटर्न उकेरे हुए होते हैं, और वह हलकी सी चमकती है जैसे ही मिरा उत्सुकता से चाबी घुमाती है, एक प्राचीन मशीन सक्रिय हो जाती है, और शहर का एक होलोग्राफिक नक्षा प्रजाशाला अलादीन और जादूई यंत्र, नई दुनिया का रहस्या बहुत समय पहले की बात है, जब अलादीन ने जादूई चिराख के जिन्न की मदद से अपने राज्य को सम्रिद और खुशाल बना दिया था अब अलादीन बड़े हो चुके थे और उन्होंने जिन्न को हमेशा के लिए आजात कर दिया था उनका राज्य चमचमाते महलों, हरे भरे बागों और खुशाल लोगों से भरा हुआ था लेकिन उनके अंदर हमेशा एक बात खटकती थी, क्या जादू और रोमांच अब उनकी जिन्दगी से हमेशा के लिए खत्म हो गया है एक दिन, अलादीन अपने पुराने चिराक को देखने अपनी गुप्त गुफा में गए वहां उन्हें एक पुराना यंत्र मिला, जो जादूई प्रतीत हो रहा था यंत्र गोल था, जिसके अंदर घूमते हुए गियर और छोटे-छोटे चमकते सितारे दिख रहे थे उस यंत्र के साथ एक संदेश था यहां यंत्र नई दुनिया का द्वार खोलता है लेकिन यहां द्वार केवल वही खोल सकता है, जिसका दिल निडर और इरादे सच्चे हो अलादीन को लगा कि यहां उनके जीवन में एक नया रोमांच लाएगा उन्होंने यंत्र उठाया और जैसे ही उन्होंने इसे घुमाया, एक सुनहरी रोशनी चारो तरफ फैल गई सुनहरी रोशनी के साथ अलादीन ने खुद को एक नई अजीब जगह पर पाया यहां जगह किसी दूसरे ग्रह जैसी लग रही थी आस्मान में चांद और तारे बहुत पास दिखाई दे रहे थे और जमीन पर चमकती हुई रेथ थी अलादीन को समझ नहीं आया कि वह कहा है तभी उनके सामने एक जादूई यांत्रिक जिन्न प्रकट हुआ यह जिन्न पुराने जिन्न जैसा नहीं था यह धातू से बना हुआ था और उसके चारों तरफ छोटे-छोटे गियर घूम रहे थे उसने कहा अलादीन तुमने मुझे जागरित किया है यह यंत्र एक प्राचीन दुनिया का रहस्य खोलता है लेकिन तुम्हें इस दुनिया के तीन खतरनाक परिक्षणों को पार करना होगा अगर तुम सफल हुए तो तुम्हें नई शक्तियां और ज्ञान मिलेगा अगर असफल हुए तो तुम हमेशा के लिए यहां फंस जाओगे अलादीन ने बिना डरे चुनौती स्वीकार कर ली पहला परिक्षण था घुमावदार ग्यरों का पहाड जो पूरी तरह से घूमते हुए धातु के ग्यरों से बना था जिन्न ने कहा इस पहाड के शीर्ष पर एक बटन है अगर तुम इसे दबा सको तो तुम अगली चुनौती पर जा सकोगे लेकिन ध्यान रखना ग्यर कभी रुकते नहीं और अगर तुम गिर गए तो सब खत्म हो जाएगा अलादीन ने ध्यान से अपने रास्ते की योजना बनाई उन्होंने अपने अनुभव और बुद्धिमानी का इस्तिमाल किया पहले उन्होंने ग्यरों के घूमने की गती को समझा फिर उन्होंने अपने मजबूत रेश्मी कपडों का इस्तिमाल किया और रस्सी बनाकर ग्यरों पर चड़ने लगे एक बार फिसलने के बाद भी उन्होंने हार नहीं मानी और अंतः शीर्ष पर पहुँचकर बटन दबा दिया जिन्न ने कहा तुमने अपनी साहस और धैर्य का परिचय दिया अब दूसरी चुनौती के लिए तयार हो जाओ दूसरी चुनौती थी समय का पत यह एक भूल भूलया थी जिसमें हर रास्ता समय को बदल सकता था जिन्न ने चेतावनी दी सही रास्ता चुनो वरना तुम भूतकाल या भविश में हमेशा के लिए खो सकते हो अलादीन ने देखा कि हर रास्ते के ऊपर एक घड़ी टंगी थी कुछ घड़िया उल्टा चल रही थी और कुछ तेज उन्होंने समझा की समय की गती ही उनका मार्ग दर्शन करेगी वह उन घड़ियों का अनुसरण करने लगे जो सही दिशा में चल रही थी रास्ते में उन्हें अपने अतीत की जलकिया दिखी जब वह गरीब थे और उन्हें अपनी मा की सीख याद आई सच्चाई और साहस से हर मुश्किल का सामना करो अन्तता उन्होंने सही रास्ता चुना और भूल भुलेया से बाहर निकल आए जिन्न ने कहा तुमने समय के खेल को समझ लिया अब तुम्हें सबसे कठिन चुनौती का सामना करना होगा अन्तिम चुनौती सबसे कठिन थी अलादीन को एक विशाल कक्ष में ले जाया गया जहां तीन दर्वाजे थे जिन्न ने कहा इन तीन दर्वाजों में से केवल एक सही है एक दर्वाजा तुम्हें तुम्हारी मन्जिल तक ले जाएगा दूसरा दर्वाजा तुम्हें गहरे अंधकार में फसा देगा और तीसरा दर्वाजा तुम्हें लालच और भ्रम की दुन्या में फसा देगा दर्वाजों के उपर तीन संकेत लिखे थे तुम्हारा सबसे बड़ा सपना तुम्हारा सबसे बड़ा डर तुम्हारा सच्चा दिल अलादीन ने सोचा पहला दर्वाजा उसे उसकी इच्छाओं के बारे में बता रहा था दूसरा दर्वाजा उसके डर को भुनाने की कोशिश कर रहा था लेकिन तीसरा दर्वाजा यह उसके दिल की सच्चाई को चुनौती दे रहा था उन्होंने तीसरा दर्वाजा चुना दर्वाजा खुलते ही उन्हें अपने भीतर की ताकत का एहसास हुआ यह दर्वाजा न केवल जादूई पत्थर तक ले गया, बल्कि उसे समझाया कि सच्चा जादू निडरता, सच्चाई और आत्मविश्वास में है अलादीन को एक प्राचीन क्रिस्टल मिला, जो ग्यान और उर्जा का स्रोथ था जिन्न ने कहा, तुमने इन तीन परिक्षणों को पार कर लिया, अब यह क्रिस्टल तुम्हारा है, इसका उप्योग केवल अच्छाई के लिए करना अलादीन ने वादा किया कि वह इन शक्तियों का उप्योग अपने राज्य और लोगों की भलाई के लिए करेगा उन्होंने क्रिस्टल को यंत्र में स्थापित किया, जिससे उनकी दुनिया और नई दुनिया के बीच एक पुल बन गया अलादीन अपनी दुनिया में वापस लोट आए उन्होंने क्रिस्टल की शक्तियों से अपने राज्य को और भी सम्रिध बना दिया अब लोग न केवल उन्हें राजा के रूप में जानते थे, बलकी एक महान साहसी और सच्चे नायक के रूप में भी उनकी कहानी नई पीडियों के लिए एक प्रेरणा बन गई यह सिखाने के लिए कि सच्चा जादू बाहरी शक्तियों में अलादीन और जादूई यंत्र, नई दुन्या का रहस्या बहुत समय पहले की बात है, जब अलादीन ने जादूई चिराक के जिन्न की मदद से अपने राज्य को सम्रिध और खुशाल बना दिया था अब अलादीन बड़े हो चुके थे और उन्होंने जिन्न को हमेशा के लिए आजाद कर दिया था उनका राज्य चम्चमाते महलों, हरे भरे बागों और खुशाल लोगों से भरा हुआ था लेकिन उनके अंदर हमेशा एक बात खटकती थी क्या जादू और रोमांच अब उनकी जिन्दगी से हमेशा के लिए खत्म हो गया है एक दिन अलादीन अपने पुराने चिराक को देखने अपनी गुप्त गुफा में गए वहाँ उन्हें एक पुराना यंत्र मिला जो जादूई प्रतीत हो रहा था यंत्र गोल था जिसके अंदर घूमते हुए गियर और छोटे-छोटे चमकते सितारे दिख रहे थे उस यंत्र के साथ एक संदेश था यहां यंत्र नई दुनिया का द्वार खोलता है लेकिन यहां द्वार केवल वही खोल सकता है जिसका दिल निडर और इरादे सच्चे हो अलादीन को लगा कि यहां उनके जीवन में एक नया रोमांच लाएगा उन्होंने यंत्र उठाया और जैसे ही उन्होंने इसे घुमाया एक सुनहरी रोशनी चारो तरफ फैल गई सुनहरी रोशनी के साथ अलादीन ने खुद को एक नई अजीब जगह पर पाया यहां जगह किसी दूसरे ग्रह जैसी लग रही थी आस्मान में चांद और तारे बहुत पास दिखाई दे रहे थे और जमीन पर चमकती हुई रेथ थी अलादीन को समझ नहीं आया कि वह कहा है तभी उनके सामने एक जादूई यांत्रिक जिन्न प्रकट हुआ यह जिन्न पुराने जिन्न जैसा नहीं था यह धातु से बना हुआ था और उसके चारों तरफ छोटे-छोटे गियर घूम रहे थे उसने कहा अलादीन तुमने मुझे जागरित किया है यह यंत्र एक प्राचीन दुनिया का रहस्य खोलता है लेकिन तुम्हें इस दुनिया के तीन खतरनाक परिक्षणों को पार करना होगा अगर तुम सफल हुए तो तुम्हें नई शक्तियां और ज्ञान मिलेगा अगर असफल हुए तो तुम हमेशा के लिए यहां फंस जाओगे अलादीन ने बिना डरे चुनोती स्वीकार कर ली पहला परिक्षण था घुमावदार ग्यरों का पहाड जो पूरी तरह से घूमते हुए धातु के ग्यरों से बना था जिन्न ने कहा इस पहाड के शीर्ष पर एक बटन है अगर तुम इसे दबा सको तो तुम अगली चुनोती पर जा सकोगे लेकिन ध्यान रखना ग्यर कभी रुकते नहीं और अगर तुम गिर गए तो सब खत्म हो जाएगा अलादीन ने ध्यान से अपने रास्ते की योजना बनाई उन्होंने अपने अनुभव और बुद्धिमानी का इस्तिमाल किया पहले उन्होंने ग्यरों के घूमने की गती को समझा फिर उन्होंने अपने मजबूत रेश्मी कपडों का इस्तिमाल किया और रस्सी बना कर ग्यरों पर चड़ने लगे एक बार फिसलने के बाद भी उन्होंने हार नहीं मानी और अंतर शीर्ष पर पहुँच कर बटन दबा दिया जिन्न ने कहा तुमने अपनी साहस और धैर्य का परिचय दिया अब दूसरी चुनौती के लिए तयार हो जाओ दूसरी चुनौती थी समय का पत यह एक भूल भूलया थी जिसमें हर रास्ता समय को बदल सकता था जिन्न ने चेतावनी दी सही रास्ता चुनो वरना तुम भूतकाल या भविश में हमेशा के लिए खो सकते हो अलादीन ने देखा कि हर रास्ते के ऊपर एक घड़ी टंगी थी कुछ घड़िया उल्टा चल रही थी और कुछ तेज उन्होंने समझा की समय की गती ही उनका मार्ग दर्शन करेगी वह उन घड़ियों का अनुसरन करने लगे जो सही दिशा में चल रही थी रास्ते में उन्हें अपने अतीत की जलकिया दिखी जब वह गरीब थे और उन्हें अपनी मा की सीख याद आई सच्चाई और साहस से हर मुश्किल का सामना करो अंतता उन्होंने सही रास्ता चुना और भूल भुलेया से बाहर निकलाए जिन्न ने कहा तुमने समय के खेल को समझ लिया अब तुम्हें सबसे कठिन चुनावती का सामना करना होगा अंतिम चुनावती सबसे कठिन थी अलादीन को एक विशाल कक्ष में ले जाया गया जहां तीन दर्वाजे थे जिन्न ने कहा इन तीन दर्वाजों में से केवल एक सही है एक दर्वाजा तुम्हें तुम्हारी मन्जिल तक ले जाएगा दूसरा दर्वाजा तुम्हें गहरे अंधकार में फसा देगा और तीसरा दर्वाजा तुम्हें लालच और भ्यम की दुन्या में फसा देगा दर्वाजों के उपर तीन संकेत लिखे थे तुम्हारा सबसे बड़ा सपना तुम्हारा सबसे बड़ा डर तुम्हारा सच्चा दिल अलादीन ने सोचा पहला दर्वाजा उसे उसकी इच्छाओं के बारे में बता रहा था दूसरा दर्वाजा उसके डर को भुनाने की कोशिश कर रहा था लेकिन तीसरा दर्वाजा यहां उसके दिल की सच्चाई को चुनौती दे रहा था उन्होंने तीसरा दर्वाजा चुना दर्वाजा खुलते ही उन्हें अपने भीतर की ताकत का एहसास हुआ यहां दर्वाजा न केवल जादूई पत्थर तक ले गया बलकि उसे समझाया कि सच्चा जादू निडरता, सच्चाई और आत्मविश्वास में है अलादीन को एक प्राचीन क्रिस्टल मिला जो ग्यान और उर्जा का स्रोध था जिन्न ने कहा तुमने इन तीन परिक्षणों को पार कर लिया अब यह क्रिस्टल तुम्हारा है इसका उप्योग केवल अच्छाई के लिए करना अलादीन ने वादा किया कि वह इन शक्तियों का उप्योग अपने राज्य और लोगों की भलाई के लिए करेगा उन्होंने क्रिस्टल को यंत्र में स्थापित किया जिससे उनकी दुनिया और नई दुनिया के बीच एक पुल बन गया अलादीन अपनी दुनिया में वापस लौट आए उन्होंने क्रिस्टल की शक्तियों से अपने राज्य को और भी सम्रिद्ध बना दिया अब लोग न केवल उन्हें राजा के रूप में जानते थे बलकि एक महान साहसी और सचे नायक के रूप में भी उनकी कहानी नई पीडियों के लिए एक प्रेरणा बन गई यह सिखाने के लिए कि सच्चा जादू बाहरी शक्तियों में नहीं बलकि हमारे साहस, बुद्धी और सच्चाई में है अलादीन और जादूई यंत्र नई दुन्या का रहस्या बहुत समय पहले की बात है जब अलादीन ने जादूई चिराक के जिन्न की मदद से अपने राज्य को सम्रिद और खुशाल बना दिया था अब अलादीन बड़े हो चुके थे और उन्होंने जिन्न को हमेशा के लिए आजाद कर दिया था उनका राज्य चमचमाते महलों, हरे भरे बागों और खुशाल लोगों से भरा हुआ था लेकिन उनके अंदर हमेशा एक बात खटकती थी क्या जादू और रोमांच अब उनकी जिन्दगी से हमेशा के लिए खत्म हो गया है एक दिन अलादीन अपने पुराने चिराक को देखने अपनी गुप्त गुफा में गए वहाँ उन्हें एक पुराना यंत्र मिला जो जादूई प्रतीत हो रहा था यंत्र गोल था जिसके अंदर घूमते हुए गियर और छोटे-छोटे चमकते सितारे दिख रहे थे उस यंत्र के साथ एक संदेश था यहां यंत्र नई दुनिया का द्वार खोलता है लेकिन यहां द्वार केवल वही खोल सकता है जिसका दिल निडर और इरादे सच्चे हो अलादीन को लगा कि यहां उनके जीवन में एक नया रोमांच लाएगा उन्होंने यंत्र उठाया और जैसे ही उन्होंने इसे घुमाया एक सुनहरी रोशनी चारो तरफ फैल गई सुनहरी रोशनी के साथ अलादीन ने खुद को एक नई अजीब जगह पर पाया यहां जगह किसी दूसरे ग्रह जैसी लग रही थी आस्मान में चांद और तारे बहुत पास दिखाई दे रहे थे और जमीन पर चमकती हुई रेथ थी अलादीन को समझ नहीं आया कि वह कहा है तभी उनके सामने एक जादूई यांत्रिक जिन्न प्रकट हुआ यह जिन्न पुराने जिन्न जैसा नहीं था यह धातु से बना हुआ था और उसके चारो तरफ छोटे छोटे गियर घूम रहे थे उसने कहा अलादीन तुमने मुझे जागरित किया है यह यंत्र एक प्राचीन दुनिया का रहस्य खोलता है लेकिन तुम्हें इस दुनिया के तीन खतरनाक परिक्षणों को पार करना होगा अगर तुम सफल हुए तो तुम्हें नई शक्तियां और ज्ञान मिलेगा अगर असफल हुए तो तुम हमेशा के लिए यहां फंस जाओगे अलादीन ने बिना डरे चुनौती स्वीकार कर ली पहला परिक्षण था घुमावदार ग्यरों का पहाड जो पूरी तरह से घूमते हुए धातु के ग्यरों से बना था जिन्न ने कहा इस पहाड के शीर्ष पर एक बटन है अगर तुम इसे दबा सको तो तुम अगली चुनौती पर जा सकोगे लेकिन ध्यान रखना ग्यर कभी रुकते नहीं और अगर तुम गिर गए तो सब खत्म हो जाएगा अलादीन ने ध्यान से अपने रास्ते की योजना बनाई उन्होंने अपने अनुभव और बुद्धिमानी का इस्तिमाल किया पहले उन्होंने ग्यरों के घूमने की गती को समझा फिर उन्होंने अपने मजबूत रेश्मी कपड़ों का इस्तिमाल किया और रसी बनाकर गियरों पर चड़ने लगे एक बार फिसलने के बाद भी उन्होंने हार नहीं मानी और अंतर शीर्ष पर पहुँच कर बटन दबा दिया जिन्न ने कहा तुमने अपनी साहस और धैर्य का परिचै दिया अब दूसरी चुनौती के लिए तयार हो जाओ दूसरी चुनौती थी समय का पत यह एक भूल भुलया थी जिसमें हर रास्ता समय को बदल सकता था जिन्न ने चेतावनी दी सही रास्ता चुनो वरना तुम भूतकाल या भविश में हमेशा के लिए खो सकते हो और कुछ तेज उन्होंने समझा की समय की गती ही उनका मार्ग दर्शन करेगी वह उन घडियों का अनुसरन करने लगे जो सही दिशा में चल रही थी रास्ते में उन्हें अपने अतीत की जलकिया दिखी जब वह गरीब थे और उन्हें अपनी मा की सीख याद आई जिन्न ने कहा तुमने समय के खेल को समझ लिया अब तुम्हें सबसे कठिन चुनौती का सामना करना होगा अन्तिम चुनौती सबसे कठिन थी अलादीन को एक विशाल कक्ष में ले जाया गया जहां तीन दर्वाजे थे जिन्न ने कहा इन तीन दर्वाजों में से केवल एक सही है एक दर्वाजा तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक ले जाएगा दूसरा दर्वाजा तुम्हें गहरे अंधकार में फसा देगा